बैंकों के लिए चल अचल संपत्ती जब्त करने का काम करने वाले दो भाईयों ने प्लोट बेजने के नाम पर लोगों को चूना लगाया। दोनों के शडियंत्र का भाजपा के पदादिकारी भी शिकार हुए। बताया जाता है कि चार लोगों से 1.64 लाख रुपए लेकर आरोपी रकम पचा गया। प्रताबनगर पुलीस ने स्वागत सोसाइटी शंकरनगर निवासी रोहन कुमार सिहं की शिकायत पर मामला दर्ज किया है। पुलीस ने बताया कि आरोपियों में आदिवासी सोसाइटी जिंगाबाई टाकली निवासी नरेंदर राजेश वाहने और सत्यम अपार्टमेंट जाफरनगर निवासी विजय उर्फ नीलू राजेश वाहने का समावेश है। प्रकरन में नरेंदर की पतनी की भूमी का भी संदिहास्पत बताई जा रही है। प्रकरन में रोहन को चार प्लोट दिखाए। उन्होंने बताया कि चारो प्लोट बैंक ऑफ बडोदा ने सीज किये हैं। जल्दी उनकी बीकरी की जाएगी। विचाहे तो बैंक के अधिकारियों से सेटिंग करके कम दाम में प्लोट मिल सकते हैं। रोहन को प्लोट आ गए। आरोपियों ने ओनलाइन सेल डील करवाने का भी आश्वासन दिया था। इसके लिए रोहन ने आरोपियों के खाते में 72,40,000 रुपए आटी जीएस कर दिये। बाद में रोहन ने बैंक में पूछ ताच की। उन्हें पता चला कि आरोपियों उन्हें कुनाल पडोले और विपिन तेल गोटे को भी चूना लगाया है।